इन त्योहारों में एक बार आप ये हलवा बना करके ज़रूर देखिएगा। आपने आज तक इतना टेस्टी हलवा नहीं खाया होगा। बनाना बहुत ही आसान है, कम टाइम में झटपट बन जाता है, कोई भी इसे बना सकता है और इसका स्वाद बेमिसाल है।
हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका मेरे किचन में। आज फिर हम आपके लिए एक ऐसी नई recipe लेकर के आए हैं जो आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो ये recipe कम टाइम में बन जाती है, इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बिना किसी देरी के बनाना शुरू करते हैं।
इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने गैस को ऑन करके गैस पर एक कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तो चलिए हम सूजी का माप ले लेते हैं। तो एक छोटी कटोरी मैंने ये सूजी की ली है, ज़्यादा ऊपर तक नहीं भरी है, थोड़ी सी मैंने कटोरी ये कम ली है भरी हुई। तो आपको मैं सही माप के साथ बहुत ही अच्छा हलवा बनाना बताऊंगी फ्रेंड्स। ये हलवा एक बार आप बनाना सीख गए तो आप हर बार इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगे क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो पहले हम सूजी को ही थोड़ा सा भून लेंगे, इसके बाद हम इसमें घी डालेंगे। तो फ्रेंड्स ये छोटी-छोटी ट्रिक है, इन्हें ज़रूर अपनाइएगा। थोड़ी सी सूजी को भूनने के बाद मैंने अब इसमें एक चम्मच ये मैंने घी डाला है। तो ये मैंने एक बड़ी चम्मच के करीब इसमें घी डाल दिया है फ्रेंड्स। तो एक छोटी कटोरी में मैं एक ही चम्मच घी डाल करके आपको बताऊंगी कि कितना टेस्टी हलवा इससे बन जाता है। तो सूजी को हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनते रहेंगे। इसे आप लगातार चलाते रहें ताकि जो ये सूजी है बिल्कुल इसमें तली में न लगे और बराबर ही ये सारी सूजी बिल्कुल एक साथ भुनती रहे। ऐसा ना हो कि कहीं से ज़्यादा भुन जाए और कहीं से कम भुन जाए। तो इसलिए आपको इसे लगातार चलाते रहना है अच्छे से। तो थोड़ी देर बाद ही आप देखिएगा जो ये सूजी है घी को छोड़ देती है। तो जैसे ही भुनने लगती है ये थोड़ी सी पतली होनी शुरू हो जाती है और इसमें से घी निकलना अपने आप ही शुरू हो जाता है। तो आप देख सकते हैं सूजी का कलर भी थोड़ा-थोड़ा चेंज होने लगा है। जब ये सुनहरी कलर की हो जाएगी तो आप समझ जाना कि हमारी सूजी अच्छे से भुन गई है। तो थोड़ी देर बाद ही इसका कलर थोड़ा सा बादामी होने लग, लग गया है और ये हमारी सूजी अच्छे से भुनने शुरू हो गई है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, पाँच मिनट में ही सूजी अच्छे से भुन गई है। सूजी का कलर काफ़ी चेंज हो गया है। अब हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे। तो इस पानी को हमने गर्म नहीं किया है, बस ऐसे ही आपको ठंडा पानी इसके अंदर डाल देना है और अच्छे से इसे मिला देना है। तो देखिएगा कितनी जल्दी और कितनी टेस्टी ये हलवा जल्दी बन जाता है। ये मैंने थोड़ा सा फूड कलर लिया है, बिल्कुल ज़रा सा लिया है, आप देख सकते हो कटोरी में। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डालते ही देखिए एकदम ऑरेंज कलर इसका बन गया है। ये हम इस हलवे में डाल देंगे। ऐसा करने से फ्रेंड्स हलवा हमारा बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये मैंने थोड़े से किशमिश लिए हैं, तो किशमिश भी हम इसमें डाल देंगे।
तो देखिएगा ये हलवा हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है अगर आप इस तरीके से हलवा बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इसमें एक दो जो बड़ी चम्मच है मैंने चीनी की डाली है। चीनी डालते टाइम मैं आपको दिखाना भूल गई हूँ क्योंकि चीनी डालने की जो वीडियो है थोड़ी सी वीडियो डिलीट हो गई है। तो चीनी हमने दो चम्मच के करीब इसमें डाली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा मीठा आप खाना पसंद करते हैं ऐसे डाल सकते हैं। तो।
ये लीजिए हलवा बनके तैयार है। तो आप भी एक बार इस तरीके से ज़रूर बना करके देखिएगा। कम टाइम में बहुत ही टेस्टी हलवा बनता है। तो आपको मेरी हलवे की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। सबको मेरी नमस्ते और थैंक्स फॉर वॉचिंग। एक बार आप भी हलवे की ये रेसिपी ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, क्योंकि ये इस तरह से हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए, टाटा, बाय बाय।